हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the ZORAWAR CLASSES पर। आज के इस वीडियो में हम लोग अपने nutrient and carbon di sorry carbohydrate के बाकी के 10 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। जो लोग हमसे पहली बार जुड़े हैं वो लोग प्लेलिस्ट में जाकर के इससे रिलेटेड जो हमारा लास्ट दो वीडियोज है, जैसे फिफ्थ नंबर का जो वीडियोज है, यहाँ पे सेवेंथ आपको दिख रहा होगा, उसके पाँचवें नंबर के जो वीडियोज है उसको जरूर देखो, वो वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि वहाँ पे आपको पूरा कंटेंट मिलने वाला, ठीक है। तो move to the next question, हम लोग क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, बट उससे पहले जो लोग हमसे जुड़े हैं पहली बार, अगर उन्हें हमारा कंटेंट पसंद आया है या पसंद आने वाला है तो वो लोग ये व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें और जिस जो भी उनका नाम है और जिस पोस्ट के लिए वो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लिख करके भेज सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर पे। और इसके पहले वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके हमारे ऐप की लिंक है जिसको डाउनलोड कर सकते हैं और कंटेंट से रिलेटेड जो कोर्स आपका KVS स्पेशली डिजाइन किया गया है उस कोर्स को आप अपने आप को उस कोर्स में एनरोल कर सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ आप अपनी तैयारी को दो कदम आगे बढ़ा सकते हो, दो कदम पहले कर सकते हो। कैसे? देखो ध्यान से, जो विनर्स होते हैं वो कुछ अलग नहीं करते हैं, चीजों को अलग ढंग से करते हैं, तो वही काम करना है। अब आपके पास ऑप्शन है कि आप विनर बनना चाहते हो या विनर नहीं बनना चाहते हो। मैं नहीं बोल रहा हूं आप लूजर बनना चाहते हो, मैंने क्या बोला, विनर नहीं बनना चाहते हो। तो विनर अगर आप बनना चाहते हो या विनर नहीं बनना चाहते हो तो आपको सिर्फ एक काम करना है, जो विनर नहीं बनेंगे उनसे विनर जो होता है वो दो कदम आगे होता है। यानी आप देखो, विनर जो नहीं बनेंगे उनसे दो कदम आगे होता है। तो अब आपके पास डिसाइड है कि आप तैयारी तब शुरू करोगे जब आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है, या आप क्वेश्चन आंसर तब लगा रहे होगे जब आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप क्वेश्चन आंसर कब लगाओगे? जब आपकी तैयारी हो जाएगी। तो इसका मतलब नोटिफिकेशन के पहले पहले आपको तैयारी कर लेनी है, देन आप इस कैटेगरी में आप आसानी से आ सकते हो। उसके लिए क्या करना है, सिंपल जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे हमारे ऐप की लिंक है, आप कंटेंट से रिलेटेड कोर्स को वहाँ पे दिया गया है, आप एनरोल करा सकते हो वहाँ पे अपने आप को, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चंस के लिए मूव करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, which one of the following is the sweetest sugar. देखो बहुत अच्छा सवाल पूछा गया है, मैंने आपको बताया था कि कौन सी चीज है जो सबसे मीठी चीनी। तो याद रखिए जब मैंने डायसेक्राइड आपको पढ़ाया था, ठीक है, या आप कह सकते हो कि जब मैंने डायसेक्राइड, मोनोसेक्राइड, पॉलीसेक्राइड पढ़ाया था, तो मोनोसेक्राइड के अंदर, अब ये कहाँ से आ रहा है दोस्तों, ये सारे शब्द अगर आपको बाउंस कर रहे होंगे तो आप प्लीज जाके पांचवा नंबर का वीडियो जरूर देखिएगा, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। तो मोनोसेक्राइड के अंदर तीन लोगों को हमने पढ़ा था। पहला हमने पढ़ा था ग्लूकोज को, क्या पढ़ा था? ग्लूकोज को। दूसरा हमने पढ़ा था फ्रक्टोज को, दूसरा हमने पढ़ा था फ्रक्टोज को, और तीसरा हमने पढ़ा था गैलेक्टोज को। किसको पढ़ा था? गैलेक्टोज को, ठीक है ना। हमने ग्लूकोज के बारे में डिस्कस किया था, ये सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे आसान रूप होता है, ठीक है, सबसे आसान रूप होता है भोजन का भी, यानी सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ फूड होता है, ये ध्यान दीजिएगा। उसके बाद हमने बताया था ये कहाँ पाया जाता है, ये हमारे ब्लड में पाया जाता है। ब्लड में इसकी अधिकता के कारण हमें क्या हो जाता है, डायबिटीज हो जाता है। उसमें कंट्रोल कौन सा करता है, इंसुलिन हार्मोन कंट्रोल करता है उस चीज को, ठीक है। दूसरा हमने फ्रक्टोज के बारे में पढ़ा था कि ये फ है, फ से याद रखो फलों में यानी फ्रूट्स में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है, फ्रूट्स में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि यही सबसे मीठा कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे मीठा कार्बोहाइड्रेट, स्वीटेस्ट शुगर के नाम से इसे हम जानते हैं, जो फलों में पाया जाता है। सो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, फ्रक्टोज। ग्लूकोज के बारे में मैंने आपको बता दिया। गैलेक्टोज के बारे में आप जान लीजिए कि ये सामान्यतः दूध में पाया जाता है, जो सामान्य रूप से गाय भैंसों का दूध हम पीते हैं उसमें पाया जाता है। इसी से रिलेटेड आपको नेक्स्ट यानी कि डायसेक्राइड में एक बंदा मिलेगा जिसका नाम होगा लैक्टोज। तो जो लैक्टोज होता है ये हमारे कह सकते हो कि आप माँ के दूध में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है, माँ के दूध में लैक्टोज पाया जाता है। और इसी से रिलेटेड जब आप पॉलीसेक्राइड पढ़ोगे तो वहां पे ग्लाइकोजन मिलेगा। क्या मिलेगा, ग्लाइकोजन मिलेगा, जो कहाँ पाया जाता है, जो लिवर में पाया जाता है दोस्तों। किसमें पाया जाता है, लिवर में पाया जाता है। और इसका क्या, इसको हम क्या बोलते हैं, लिवर को क्या बोलते हैं, केमिकल फैक्ट्री बोलते हैं। Chemical, chemical factory of the body, chemical factory of the body. ये समझ लो लिवर एक ऐसा ऑर्गन है जो घूस लेके काम करता है, मतलब ये सारा काम करेगा लेकिन इसको हमेशा घूस चाहिए होता है, ठीक है। मतलब ये सब कुछ करेगा लेकिन इसे हार्मोन्स, एंजाइम्स की जरूरत होती है, जो बहुत उसी, उसके बिना ये कोई काम नहीं करेगा। दूसरा चौथा हमारा ऑप्शन दिया गया सुक्रोज। सुक्रोज के बारे में जान लीजिए आप लोग। सुक्रोज जो होता है वो भी आपका डायसेक्राइड है। कैसा है, डायसेक्राइड है, ठीक है। इसका मतलब इसमें दो अणु पाए जाते हैं, तो कौन-कौन से पाए जाएंगे, एक आपका ग्लूकोज पाया जाएगा और दूसरा आपका क्या पाया जाएगा, फ्रक्टोज, ये वाला बंदा पाया जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि ये अगर फलों में पाया जाता है तो इसका मतलब ये हो गया, आप याद रख सकते हो सुक्रोज को कहाँ पाया जाता है, तो ऐसे याद रख सकते हो सुक्रोज से बन जाता है शुगर, तो शुगर केन यानी गन्ने में पाया जाता है। ये किसमें पाया जाता है, गन्ने के अंदर पाया जाता है, गन्ने में। सुक्रोज किसमें पाया जाता है, गन्ने के अंदर पाया जाता है। क्लियर। तो इतनी सी एनालिसिस थी पहले क्वेश्चन के ऊपर। चलिए move to the next question. Which one of the following, which one of the following is disaccharide. तो डायसैक्राइड कौन सा है, तो मैंने आपको डिफरेंस बताया था। देखिए फिर से आप याद रख लीजिए कि मोनो के अंदर तीन लोग आते हैं। पहला आता है ग्लूकोज, पहला आता है क्या? ग्लूकोज। दूसरा आता है फ्रक्टोज। दूसरा क्या आता है? फ्रक्टोज। तीसरा आता है गैलेक्टोज। तीसरा क्या आता है? गैलेक्टोज। और कहां कहां पाया जाता है मैंने लास्ट में बताया अभी थोड़ी देर पहले। डायसैकेराइड के अंदर अगर हम बात करें <clears throat> तो पहला आपका आता है ग्लूकोज, और ग्लूकोज जब मिलाओगे तो आपका बनेगा माल्टोज। क्या बनेगा? माल्टोज, यानी ये पाया जाता है। दूसरा आप ग्लूकोज और फ्रक्टोज जब मिलाओगे तो आपको बनेगा सुक्रोज। क्या बनेगा? सुक्रोज। और तीसरा आप जब ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलाओगे तो आपको मिलेगा लैक्टोज। क्या मिलेगा? लैक्टोज। तो अब आपको पास ऑप्शन है माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज। देख लो कौन सा ऑप्शन दिया गया है। तो देखो ग्लूकोज जो होता है ये आपके मोनोसेकेराइड में आता है, तो ये कैंसिल। सेलुलोज जो होता है ये पॉली पॉलीसेकेराइड में आता है, तो पॉलीसेकेराइड का भी देख लीजिए तुरंत लगे हाथ। पॉलीसेकेराइड में आपका क्या पाया जाता है? सेलुलोज पाया जाता है, सेलुलोज पाया जाता है। दूसरा आपका पाया जाता है स्टार्च। क्या पाया जाता है? स्टार्च पाया जाता है। एंड तीसरा जो होता है वो पाया जाता है आपका ग्लाइकोजन। क्या पाया जाता है? ग्लाइकोजन पाया जाता है, ठीक है, जो कि लीवर में होता है। लीवर को chemical factory of the body कहते हैं, ठीक है। तो माल्टोज जो होता है वो आपका डाई डायसैकेराइड में पाया जाता है। सेलुलोज हमने बता दिया। ग्लूकोज कहाँ पाया जाता है? मोनो में पाया जाता है। राइबोज नाम की कोई चीज नहीं होती है, राइबोसोम होता है बट राइबोज नाम की कोई चीज नहीं होती। चलिए अगला, final product of starch digestion is, तो जो स्टार्च होता है उसका फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है? जो स्टार्च होता है उसका फाइनल प्रोडक्ट, अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो ध्यान से देखिए, मैंने आपको बताया था ना ये स्टार्च है। स्टार्च कहाँ होता है? तो पौधों में पाया जाता है, मैंने ये भी आपको बताया था। अच्छा, इसमें क्या होता है कि ये इसको पता करने के लिए आयोडीन का टेस्ट करते हैं। तो फाइनल प्रोडक्ट कौन सा होगा? तो चूंकि स्टार्च जो है ये पॉलीसेकेराइड है, है ना, तो इसका मतलब ग्लूकोज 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 करके बना होगा कुछ ऐसे करके। तो जो फाइनल प्रोडक्ट होगा वो अंतिम प्रोडक्ट सबसे छोटा वो कौन सा होगा? ग्लूकोज होगा, ठीक है। सेलुलोज आर पॉलीमर्स ऑफ, तो जो सेलुलोज होते हैं वो पॉलीमर्स होते हैं, ये तो आपको पता ही है। तो ये किस चीज के पॉलीमर्स होते हैं? तो अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे कि ये क्या होते हैं, डाइस डाइसैकेराइड तो बिल्कुल नहीं होते हैं डाइसैकेराइड, ये तो पॉलीसेकेराइड होते हैं। पॉलीसेकेराइड होते हैं किसके? ग्लूकोज के। एक ऑप्शन और दिया है, पॉलीसेकेराइड होते हैं किसके? माइक्रोफाइब्रिल्स के। तो माइक्रोफाइब्रिल्स के ये पॉलीसेकेराइड नहीं होते हैं। डाइसैकेराइड कहीं भी दिख जाए तो ये तो पहले ही काट देंगे कि भैया ये डाइसैकेराइड नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? मैंने आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले। देखो पॉलीसेकेराइड में सेलुलोज आता है, स्टार्च आता है, ग्लाइकोजन आता है, ठीक है। हमारा क्वेश्चन क्या था? सेलुलोज जो होता है वो पॉलीमर्स होता है किस चीज का? तो पॉलीसेकेराइड होता है किस चीज का? सेलुल ग्लूकोज का। Next question, sucrose common table sugar, जिसे एक कॉमन टेबल शुगर के नाम से जानते हैं, इज कंपोज्ड ऑफ, किस चीज से बना है? सुक्रोज जो होता है वो किस चीज से बना है? तो अभी मैंने आपको बताया, ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे आपका डायसेक्राइड में शुगर है, सॉरी सुक्रोज है, जो कि शुगर यानी गन्ने, शुगर केन यानी गन्ने के अंदर पाया जाता है, और ये बना किससे है, तो उसके सामने आपको फ्रक्टोज दिख रहा होगा। तो याद रख लीजिए ये इसमें फ्रक्टोज तो मिला ही होगा। अब चूंकि मैं बार-बार बोल रहा हूं ये कार्बोहाइड्रेट है, तो इन सब के पास ग्लूकोज है, बस इतना सा आप याद रख लो, सबके पास ग्लूकोज होगा, लेकिन अपने से सामने वाले में ये टूटेगा, यानी सुक्रोज पहले फ्रक्टोज में और ग्लूकोज में टूटेगा। तो जो सुक्रोज होता है दो बंदों से मिला है, एक फ्रक्टोज एक ग्लूकोज से। तो चलिए आगे देखते हैं। तो सुक्रोज जो है एक कॉमन टेबल शुगर के नाम से जाना जाता है, इसे बनाया गया है ग्लूकोज और फ्रक्टोज से, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से। नेक्स्ट इस ऑप्शन की बात कर लें तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज जो होते हैं इनसे ग्लाइकोजन बनता है। क्या बनता है? ग्लाइकोजन बनता है, ठीक है। ग्लाइकोजन कहाँ होता है? लिवर में होता है। लिवर को क्या कहते हैं? Chemical factory of the body कहते हैं। फ्रक्टोज और गैलेक्टोज मिलके ऐसा कुछ नहीं बनाते हैं, इनसे कुछ नहीं बनता है। लेकिन फ्रक्टोज की जगह पे अगर आप ग्लूकोज रख लोगे, फ्रक्टोज की जगह पे क्या रख लोगे? ग्लूकोज, तो ऊपर वाली चीज बन जाएगी। और इस गैलेक्टोज की जगह पे अगर आप ग्लूकोज रख लोगे तो इससे ऊपर वाली चीज यानी शुगर बन जाएगी, ठीक है। चलिए move to the next question. The chemical formula of starch. तो मैंने आपको बहुत सिंपल तरीके से बताया है chemical formula of starch. Starch जो होता है वो क्या होता है? पॉलीसेकेराइड होता है। ऐसे याद रखिए क्या होता है? पॉलीसेकेराइड होता है। पॉलीसेकेराइड का फॉर्मूला क्या होता है? तो वो होता है C six S ten O five and बाहर एन होता है। C six S ten O five बाहर एन। तो पहला ऑप्शन हमारा दिया गया C six S ten O five बाहर N. Maltose consist of which one of the following. तो जो माल्टोज होता है आप ऐसे याद रखो किस चीज से बनता है, बस इतना बता दो। तो जो माल्टोज होता है ये पहला डाइसैकेराइड होता है और ये किससे बनता है? ग्लूकोज एंड ग्लूकोज से। तो सिंपल सा हमारा आंसर हो जाएगा beta glucose and beta glucose. तो ये बीटा क्यों लिखा है? जब आप पढ़ोगे क्या नाम है किसके बारे में, आ, एक माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पढ़ोगे जिसे एनर्जी बोला जाता है, तो उसमें अल्फा बीटा करके ऐसे कुछ एक ऑर्बिट्स होते हैं, तो उसके अंदर ये चीजें जनरेट हो रही होती हैं। जब आप सेल पढ़ोगे तो उसमें डिटेल में पता चले। Which one of the following is parasite. तो कौन सी ऐसी चीज है जो आपकी पैरासाइट है? तो इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। कौन सी ऐसी चीज है जो परजीवी है? ऑप्शन है आपके पास लाइकेन, कस, कसकटा, फिर उसके बाद क्या है फंगी एंड राइजोबियम। तो आपको मैं बता ही देता हूं कौन सा है। तो कसकटा जो होता है हिंदी में बोलते हैं अमरबेल, यानी दूसरे के ऊपर जो आश्रित होती है तो अमरबेल जो होती है, कसकटा जो होती है, ये ऐसे पेड़ आप देखोगे कुछ पेड़ होते हैं, मान लीजिए खूब बड़ा सा पेड़ है, उसमें बहुत सारी टहनियां हैं, तो उसके अगल बगल से ऐसे बहुत सारी चीजें लटकी रहती हैं, बहुत सारी। तो ये अमरबेल होती हैं जो उनको पकड़ के सहायता से लटकी होती हैं, तो ये पेड़ के ऊपर आश्रित होती है, अपना भोजन इससे बनाती हैं, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं। तो कोई सवाल ऐसे भी पूछता है कि नीचे दिए गए से कौन सा ऐसा पौधा है या पेड़ है, ठीक है, जो आप कह सकते हो कि प्रकाश संश्लेषण का काम नहीं करता है। तो यही है, ये पेड़ से बने हुए खाने को खुद लेता है। जो लटकी लटकी होती है ना, ऐसे जंगलों में लगता है कि जैसे वहां पे भूत वाली फीलिंग आती है, तो कुछ ऐसे होती हैं। चलिए next move to the next question, which organelle is called power house of cell. तो माइटोकॉन्ड्रिया मैंने आपको बताया कि इसे हम पावर हाउस बोलते हैं, याद रखिएगा सेल के बारे में जब पढ़ेंगे तो ज्यादा आपको समझ में आएगा। When air is blow through lime water it turns milky because, तो जो लाइम वाटर होता है उससे जब हवा गुजरती है तो ये किसमें बदल जाती है, मिल्की में बदल जाती है। क्यों, क्यों ऐसा होता है? तो ये आपको आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, ये आपका क्वेश्चन है, क्योंकि लास्ट वाला क्वेश्चन तो मैंने खुद बता दिया। ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताओगे कि कौन सा ऐसा चीज है जिसकी वजह से हवा जो होती है वो मिल्की हो जाती है। तो आई होप दोस्तों सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे ऐप को इंस्टॉल नहीं किया तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे जल्दी से ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। वहां पे आपको इससे कंटेंट से रिलेटेड जितने भी डिटेल्स चाहिए होगा वो सब आपको मिल जाएगा। तो वहां पे जाइए, आप इंस्टॉल कीजिए एंड उसमें अपने आप को एनरोल कीजिए और अच्छे से आप पढ़ाई कीजिए, दो कदम तो आगे चलिए।